Hello everyone, welcome to wifistudy which is a part of Unacademy group. दोस्तों आज की इस क्विज वीडियो में हम देखने वाले हैं 100 से ज़्यादा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर कर देना और इन हंड्रेड क्वेश्चन में से आपका स्कोर क्या रहता है नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। प्लीज़ इतना काम आपको करना है कि जो भी आपका स्कोर रहे इस पूरी वीडियो को देखने के बाद आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और देखिए Unacademy पर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं। जब भी आप join करेंगे सब्सक्रिप्शन तो आपको रेफरल कोड यूज करना है स्टडी टेन। और देखिए 28 जुलाई के बाद प्राइस इंक्रीज हो जाएंगे। जितने भी स्टूडेंट को सब्सक्रिप्शन join करना है SSC से लेकर यूपीएससी तक, तो आप ये रेफरल कोड यूज कर सकते हैं S T U D Y one zero without any space, ठीक है। और देखिए सभी नए बैचेस भी आ रहे हैं, ज्वाइनिंग प्रोसेस में आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। सभी टॉप एजुकेटर के नए बैचेस आ रहे हैं, उनको भी आप अवेल कर सकते हैं। प्राइस बढ़ने वाले हैं, प्राइस बढ़ने के बाद में आप फिर बोलोगे कि सर प्राइस कम वाले सब्सक्रिप्शन को कैसे ले पाएंगे, तो फिर आप बाद में नहीं join कर पाओगे 28 जुलाई के बाद। जिसको भी join करना है अभी join कर लीजिए, कोड याद रखिएगा स्टडी टेन रहेगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना। दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संगठन का जिनेवा में मुख्यालय नहीं है? आपके ऑप्शंस WTO, B option है WHO, C option है ILO, D option है FAO। अगर आपको क्वेश्चन का आंसर पता है तो जल्दी से आंसर बता दीजिए। मेरे प्यारे दोस्तों निम्नलिखित में से किस संगठन का जिनेवा में मुख्यालय नहीं है? वह आपका FAO है, यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। और इसकी स्थापना कब हुई थी दोस्तों? 16 अक्टूबर 1945 को इसकी स्थापना हुई थी, तो यह आप याद रखिएगा, ठीक है। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी सदस्य हैं? तो अगर आपको आंसर पता है तो जल्दी से आंसर बता दीजिए। मेरे प्यारे दोस्तों अस्थायी सदस्य कितने हैं? तो बिल्कुल सही आंसर क्या है, देखिए 10 तो है अस्थायी यानी कि टेम्परेरी मेंबर, 5 है आपके परमानेंट मेंबर। संयुक्त राष्ट्र में यूएन में दोस्तों कितने? 5 परमानेंट और 10 टेम्परेरी, यानी कि टोटल मेंबर अगर आपसे पूछे जाए तो 15 हो जाएगा। यह भी आप याद रख सकते हैं, ठीक है भाई। चलिए तीसरा क्वेश्चन है, पहले राष्ट्रमंडल खेल कहाँ आयोजित किए गए थे? पहले राष्ट्रमंडल खेल कहाँ आयोजित किए गए थे? फटाफट से आंसर बता दीजिए। मेरे प्यारे दोस्तों पहले राष्ट्रमंडल खेल आयोजित किए गए थे हैमिल्टन कनाडा में। और कब किए गए थे जरा बताइएगा मुझे, कब किए गए थे? 1930 में दोस्तों। तो ये भी याद रखने वाला पॉइंट है, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन आता है कि 2023 क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी किस देश द्वारा की जाएगी?
बताइए। 2023 में क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी किसके द्वारा की जाएगी? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? अरे वाह, बिल्कुल सही आंसर किया है आप सभी ने, इंडिया दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है कि ट्राइब का मुख्यालय कहाँ है? तो बताइए इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल, अच्छा इसकी फुल फॉर्म भी आप सभी को पता होनी चाहिए। मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। ट्राइब की फुल फॉर्म है Tata Institute of Fundamental Research, ठीक है ना। चलिए जी नेक्स्ट। अच्छा इसकी स्थापना कब हुई थी, कोई बताना चाहेगा? स्थापना कब हुई थी ट्राइब की? तो स्थापना हुई थी 1945 में, ठीक है। कब हुई थी? 1945 में दोस्तों स्थापना हुई थी, तो यह आपको याद रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सही ढंग से मेल नहीं खाता है? आपको बताना है इनमें से सही ढंग से कौन मेल नहीं खाता है। तो इनमें से आपका बताना है कौन सा करेक्टली मैच्ड नहीं है। तो मेरे प्यारे दोस्तों इसमें से कॉलेज ऑफ कॉम्बैट ये देहरादून में नहीं है, ये कहाँ पर है भाई? ये है आपका डॉक्टर अंबेडकर नगर मध्य प्रदेश में पड़ता है, ठीक है ना। तो यह आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, पहली भारतीय फीचर फिल्म कौन सी थी? ध्यान से सुनिएगा मैंने क्या पूछा है। What was the first Indian feature film? तो भारत की पहली फीचर फिल्म थी दोस्तों राजा हरिश्चंद्र। और आपकी पहली बोलने वाली फिल्म कौन सी थी? आलम आरा। पहली बोलने वाली फिल्म आलम आरा। और पहली कलर मूवी कौन सी थी? पहली कलर्ड मूवी कौन सी थी? कृष्ण कन्हैया, ठीक है ना। ये आपकी पहली सॉरी कलर फिल्म थी। तो तीनों याद रखना है, तीनों में कंफ्यूज भी नहीं होना है। अगला क्वेश्चन आता है, भारत की पहली जनगणना कब की गई थी? भारत की पहली जनगणना बताइए दोस्तों। और किसी भी मेरे प्यारे दोस्त को Unacademy पर सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करना है तो वो Unacademy पर जाइएगा, अपना जो भी कोर्स ज्वाइन करना है उसको ज्वाइन करिए और कोड यूज कर लेना स्टडी टेन, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाता है। भारत की पहली जनगणना दोस्तों की गई थी 1872 में, ठीक है ना, 1872 में की गई थी, यह आपको याद रखना है भाई। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बाण सागर बांध किस नदी पर है? बाण सागर बांध किस नदी पर है?
थोड़ी देर। बाण सागर बाँध दोस्तों ये है आपका सोन रिवर पर, यानी कि इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, केंद्र शासित प्रदेशों की सूची भारतीय संविधान के किस अनुसूची में पाई जाती है? केंद्र शासित प्रदेशों की सूची भारतीय संविधान के किस अनुसूची में पाई जाती है? बहुत ही बेसिक सा इजी सा क्वेश्चन है, मेरे हिसाब से सभी स्टूडेंट को इस क्वेश्चन का आंसर पता होना चाहिए। मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि first is the right answer. अगला क्वेश्चन है, मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? मेरे प्यारे दोस्तों मौर्य वंश का अंतिम शासक, शासक कौन था? बृहद्रथ था। ठीक है, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा युद्धों की सही संख्या नहीं है? अच्छा, इसमें एक आपको ये दिख रहा है, इसको भी मैं थ्री कर देता हूँ। अब बताइए, सारे थ्री हो गए ना। Which of the following is not correct number of wars? तो देखिए यहाँ पे जो फोर लिखा था ना, ये आंसर ही लिखा था एक्चुअल में। तो एंग्लो मैसूर वॉर जो है वो तीन नहीं हुए थे, ये चार वॉर हुए थे। कब कब हुए थे दोस्तों? 1766 में। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 1766 में हुआ था, फिर आपका 1780 में हुआ, फिर आपका 1789 में, और उसके बाद 1799 में। तो यह आपको क्या रखना है, याद रखना है मेरे प्यारे दोस्तों। नेक्स्ट है, मनुष्य में किसी अन्य हड्डी के साथ कौन सी हड्डी व्यक्त नहीं की जाती है? बताइए भाई। Which bone is not articulated with any other bone in humans? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हाइड बोन, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा सी राइट आंसर। दोस्तों नेक्स्ट है, निम्न में से किस नदी का पानी बहते हुए किसी महासागर तक नहीं पहुंचता है? बिल्कुल सही है, आ, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सेरिया ड्राई, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा सी राइट आंसर। ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट आता है, जागीर और साझा के बीच संक्षेपित अवधि के लिए कौन शासन करता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, अरे वाह क्या बात है, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा शहरयार, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है ना। नेक्स्ट है, राजा मार्तंड वर्मा ने सत्रह सौ उनतीस में केरल, केरल, केरला को एकजुट किया, वह किस साम, सामंती क्षेत्र से थे?
तो ये संबंधित थे ट्रेवनकोर, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। सेशन अगर पसंद आ रहा है तो प्लीज़ साथ ही साथ लाइक भी करते रहिए, ठीक है ना भाई। नेक्स्ट है आपका जिज मोहम्मद शाही नामक खगोलीय सारणी किससे, किसने बनाई थी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? राजा जयसिंह ने दोस्तों। यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, राजा जयसिंह। बंटू मूल रूप से पाए जाने वाले लोग हैं, काफ़ी सही है। बंटू कहाँ पे पाए जाते हैं दोस्तों? देखिए Bantu originally found in Africa, तो राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट है पूर्वी तिमोर की राजधानी क्या है? What is the capital of East Timor? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर काफ़ी सारे, देखिए जिनको भी आंसर पता होता है कमेंट बॉक्स में बता दे, बता दिया करें। दिल्ली इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाने वाला है। पहला हेलिओस्ट्रिक मॉडल किसने विकसित किया? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कोपरनिकस ने। अच्छा, कब विकसित किया था दोस्तों ये भी तो आपको पता होना चाहिए। तो ये आपका हो जाएगा 1543 में, ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन से वानर विकासवादी में डमे मनुष्य से सबसे अधिक निकटता से संबंधित है? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? चिंपैंजीज दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है वह, अ, स्थान जहां भूकंप शुरू होता है कहा जाता है। वह स्थान जहां भूकंप शुरू होता है दोस्तों क्या कहा जाता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, अरे वाह बिल्कुल, फोकस और हाइपर सेंटर यानी कि बोथ, ऑप्शन डी हो जाएगा right answer. Next question is, निम्नलिखित में से कौन सा शहर यूरोप में नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा शहर यूरोप में नहीं है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर मुझे बताइएगा क्या रहेगा।
पोर्टो नोवा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, ये आपको याद रखना है। प्राचीन मिस्र के राजा के रूप में जाने जाते थे, प्राचीन मिस्र के राजा के रूप में जाने जाते थे, जल्दी से बताइए। बिल्कुल सही है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फारो, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट इज सिकंदर महान शासक था। देखिए सिकंदर महान जो था ना दोस्तों, मैसेडोनिया यानी कि ग्रीक सिविलाइजेशन का राजा था, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट आता है, जब लाला लाजपत राय ने पुलिस की बर्बरता के आगे घुटने टेक दिए तो उसके खिलाफ क्या प्रदर्शन किया गया? तो मेरे प्यारे दोस्तों उसके खिलाफ क्या प्रदर्शन किया, किया गया था जरा बता दीजिए मुझे। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा साइमन कमीशन, ठीक है। और साइमन कमीशन जो है ये कब स्टार्ट हुआ था दोस्तों? 1928 में। वहीं पर अगर मैं बात करूँ रोलेट एक्ट की तो ये 1919 में आया था। मिंटो मोर्ले रिफॉर्म एक्ट ये आपका 1909 में आया था। ये सारे ही इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम में कई बार तो इनके सिर्फ ईयर ही पूछ लिए जाते हैं। और पिट्स इंडिया एक्ट दोस्तों 1784 में आया था, तो ये आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट आता है आरबीआई जिस दर पर वाणिज्यिक बैंकों को अल्पकालीन ऋण देती है उसे कहा जाता है, उसे क्या कहा जाता है? देखिए उसे कहा जाता है रेपो रेट, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर बन जाएगा। अगला आता है निम्नलिखित में से किसे भारतीय नवजागरण के जनक के रूप में जाना जाता है? तो किसे जाना जाता है दोस्तों? अरे वाह, ये जाना जाता है राजा राम मोहन रॉय को, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर होगा। ठीक है भाई, चलिए जी। नेक्स्ट आता है रूसी लोक आ, लोक लुभावन आंदोलन आरजक अराजकतावाद के संस्थापक सदस्य कौन थे? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा मिखेल बकोइन, यानी कि A is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट है जीरो जीरोफेलिमिया एक कमी से होने वाली बीमारी है। जीरोफेथेमिया किसकी कमी से होने वाली बीमारी है? रेटिनॉल की हो, कमी से होने वाली बीमारी है ये, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए।
नेक्स्ट आता है अजंता की गुफाएं किस काल के दौरान बनाई गई थी? अजंता की गुफाएं दोस्तों किसके दौरान बनाई गई थी? बिल्कुल सही है, अजंता की जो गुफाएं हैं मेरे प्यारे दोस्तों वे बनाई गई थी मौर्य वंश के दौरान, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट आता है मोनोजाइट केरल तटों पर रहता है जिसका उपयोग परमाणु ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए किया जाता है। तो फटाफट आंसर बताइए दोस्तों। अरे वाह, बिल्कुल सही आंसर है। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन हो जाएगा यूरेनियम। जिसको आंसर पता होता है जल्दी से बता दिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है रेडक्लिफ रेखा अंतर्राष्ट्रीय सीमा है। Radcliffe line is the international border between. देखिए रेडक्लिफ रेखा अंतर्राष्ट्रीय सीमा है दोस्तों किस किस के बीच में? इंडिया एंड पाकिस्तान के बीच में, ये तो आप सभी को पता ही होगा। नेक्स्ट आता है कानून के नियम की अवधारणा संवैधानिक प्रणाली की एक विशेष, अ, विशेषता है। तो आपको बताना है ब्रिटेन, यूएसए, फ्रांस, स्विट्जरलैंड। मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होने वाला है that is option A, Britain is the right answer, ठीक है ना। संविधान का मसौदा तैयार किया गया था, आपको बताना है कब किया गया था दोस्तों। देखिए मसौदा तैयार हो गया था 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को, 26 नवंबर सॉरी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। बट ये लागू कब से हुआ था? 26 जनवरी 1950 से। तो यहाँ पे दोनों ही डेट इंपॉर्टेंट है, लागू होने वाली भी और ड्राफ्टिंग की भी, ठीक है। तो इन दोनों में कंफ्यूजन नहीं होना है, बहुत सारे स्टूडेंट इसमें हमेशा गलती करते हैं जबकि क्वेश्चन बहुत ईजी है। कोशिकाओं के अध्ययन संबंधित जीवन विज्ञान की शाखा के रूप में जाना जाता है, तो यह आपका राइट आंसर हो जाएगा cytology. Option A is the right answer. Next question is निम्नलिखित में से कौन सा एक पूर्ण मैच है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा एंथ्रोस्क्लेरोसिस यानी कि ब्लॉकेज ऑफ आर्टरीज, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है चूक का सिद्धांत किसने पेश किया था? दोस्तों चूक का सिद्धांत किसने पेश किया था जल्दी से बताइए।
बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं आप लोग मेरे प्यारे दोस्तों। और इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा that is option Lord Dalhousie, यानी कि सी राइट आंसर होगा आपका। नेक्स्ट आता है संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे मेरे प्यारे दोस्तों? यह आपका राइट आंसर कौन हो जाएगा? बिल्कुल सही है, बी आर अंबेडकर, यानी कि ए राइट आंसर होने वाला है। सेबी में स्थापित किया गया था, SEBI was set up in, SEBI was set up in which year? SEBI जानते हो ना, security exchange board of India, security exchange board of India. SEBI regulate करता है दोस्तों शेयर मार्केट को। ऑप्शन हो जाएगा 1988। नेक्स्ट आता है नीली क्रांति किससे संबंधित है? नीली क्रांति का संबंध किससे है? देखिए नीली क्रांति का संबंध दोस्तों किससे है? फिश प्रोडक्शन से। ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है पिता के रूप में किसे जाना जाता है? पिता के रूप में किसे जाना जाता है? Who is known as the father of Indian unrest. इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बाल गंगाधर तिलक को जाना जाता है। नेक्स्ट है डायरेक्टर सॉरी डायरेक्ट टैक्स का मुख्य प्रमुख सॉरी मुख्य प्रभाव है, यानी कि आपसे पूछा जा रहा है main effect of direct tax is on. अगर मैं बात करूं डायरेक्ट टैक्स की दोस्तों, डायरेक्ट टैक्स वह टैक्स होता है जिस पे इम्पोज किया जाए वही उसका पेड करे, और इनडायरेक्ट टैक्स वह होता है जिस पर इम्पोज किया जाता है वो पेड ना करके कोई तीसरा बंदा उसे पेड करे, ठीक है ना। एग्जाम्पल दोनों के दे देता हूँ। डायरेक्ट टैक्स का बेस्ट एग्जाम्पल है इनकम टैक्स, अगर इनकम टैक्स आप पे लगाया गया तो आप ही पेड करेंगे। इनडायरेक्ट टैक्स का बेस्ट एग्जाम्पल है आप जो भी खाने के प्रोडक्ट खरीदते हैं वो प्रोडक्ट पे लगते हैं, बट बाद में पेड कौन करता है? कंज्यूमर पेड करता है। तो ये सारे इनडायरेक्ट टैक्स हो जाएंगे, फूड वाले जितने भी हैं। नेक्स्ट आता है भारतीय रिजर्व बैंक के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? पहले भारतीय गवर्नर, वो the first Indian governor of the Reserve Bank of India. तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? अरे वाह क्या बात है, इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा सी डी देशमुख, ठीक है, C D Deshmukh is the right answer. और ये कब बने थे दोस्तों? 1943 में ये बने थे। नेक्स्ट है किवन एक कार्बनिक यौगिक के अपघटन की एक प्रक्रिया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? एंजाइम्स, यानी कि B is the right answer. अगला क्वेश्चन है भोपाल गैस त्रासदी के रिसाव के साथ जुड़ा हुआ है।
भोपाल गैस त्रासदी के रिसाव के साथ जुड़ा हुआ है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा मिथाइल आइसोसाइनेट, यानी कि D is the right answer, जो कि कब? 1984, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, करो या मरो भारत के स्वतंत्रता संग्राम में कौन से आंदोलनों से संबंधित है? करो या मरो के भारत स्वतंत्रता संग्राम में कौन से आंदोलन से संबंधित है? तो क्विट इंडिया मूवमेंट इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, ठीक है ना। और क्विट इंडिया मूवमेंट दोस्तों आपका 1942 में शुरू हुआ था। खिलाफत मूवमेंट 1919 और आपका नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट 1920 और बाकी अगर मैं डांडी मार्च की बात करूँ तो 1930, याद रखिएगा। नेक्स्ट आता है, भारत में पहली तेल रिफाइनरी की स्थापना की गई थी कहाँ पर? दोस्तों भारत की पहली जो रिफाइनरी तेल की स्थापना की गई थी वो डिगबोई में की गई थी, ठीक है ना। सी राइट आंसर होगा 1901 में। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, भारत के काली क्रांति किस उत्पादन के निर्माण से संबंधित है? भारत में काली क्रांति किस उत्पादन से, उत्पादन के निर्माण से संबंधित है? तो यहाँ पे जो सही आंसर होगा मेरे प्यारे दोस्तों, that is option B, crude petroleum से। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या के अध्ययन को कहा जाता है? जनसंख्या के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डेमोग्राफी। क्या कहा जाता है? डेमोग्राफी दोस्तों राइट आंसर बन जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा राजकोषीय नीति का साधन नहीं है? Which one of the following is not a instrument of fiscal? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ओपन मार्केट ऑपरेशन, ठीक है ना। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार के राजनीतिक अधिकारियों की नियुक्ति और बर्खास्तगी कौन करता है? तो द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया. कौन करता है दोस्तों? भारत का राष्ट्रपति। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि है, the period of the eleventh five year plan is, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 2007 से 2012। ऑलराइट, 2007 से 2012। अगला क्वेश्चन है, curd is sour due to the presence of curd, sorry curd is a sour, curd खट्टी क्यों होती है आपको बताना है। कर्ड के खट्टी होने के पीछे रीजन है लैक्टिक एसिड, ठीक है ना। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, खैबर दर्रे किन देशों में जुड़े हुए हैं?
तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा दोस्तों? अफगानिस्तान एंड पाकिस्तान। क्या होगा दोस्तों right answer? Afghanistan and Pakistan. हाँ यही सही है। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, एशियाई देश इजराइल की राजधानी क्या है? ये तो पता ही होगा सभी को। एशियाई देश इजराइल की राजधानी दोस्तों यरूशलेम है, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट है, शेयर धारकों द्वारा कंपनियों के बीच मुनाफे के वितरण को क्या कहा जाता है? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा वह आपका डिविडेंड होगा, लाभांश होगा। नेक्स्ट है, सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? Simlipal biosphere reserve is located in which state? तो उड़ीसा राइट आंसर होगा, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट इज दूध से दही किस बैक्टीरिया के किण्वन द्वारा बन, आ, बनता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Lactobacillus is the right answer, ठीक है ना। लैक्टो शब्द आते ही आप समझ समझिए कि दूध से रिलेटेड बात की जा रही है, दूध के प्रोडक्ट से रिलेटेड। भारत का परमाणु ऊर्जा आयोग किस वर्ष में स्थापित किया गया था? Atomic energy commission of India was establish in which year? तो ये 1948 में स्थापित किया गया था। नेक्स्ट है, गुणसूत्र निम्नलिखित में से किससे बने होते हैं? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा क्रोमेटिन से बने होते हैं, यानी कि ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। पीढ़ियों में वंशानुगत चरित्र के हस्तांतरण की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अनुवांशिकी, D is the right answer. Next है, भारत में ब्रिटिश सरकार के किस कार्रवाई के कारण स्वदेशी आंदोलन का आयोजन किया गया था? मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बंगाल विभाजन is the right answer. Next है, ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन है?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कर्णम मल्लेश्वरी, यानी कि B is the right answer. Vijay Smarak Vijay Stambh Rajasthan के किस शहर में स्थित है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर हो जाएगा चित्तौड़, यानी कि D is the right answer. Next है, भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी निम्नलिखित में से कौन सी है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा कंचनजंगा। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से अनुच्छेद समानता के अधिकार से संबंधित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा article 14 to 18 is the right answer. Next है, अगरतला किस उत्तर पूर्वी राज्य की राजधानी है? तो अगरतला जो है वो किस उत्तर पूर्वी राज्य की राजधानी है दोस्तों? ये त्रिपुरा की राजधानी है। नेक्स्ट है, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप उत्तरी की ओर से किस महासागर से घिरा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आर्कटिक ओशन से। नेक्स्ट है, किसी दिन सॉरी किसी दिए गए बहु रंग की स्थायी तीन आयामी तस्वीर रिकॉर्ड करने की तकनीक कहलाती है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा होलोग्राफी। ठीक है, तो मेरे हिसाब से अभी नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। ये सत्तर क्वेश्चन की पीडीएफ थी, अब नेक्स्ट पे आते हैं। प्लीज़ एक बार लाइक कर दीजिए जो भी स्टूडेंट यहाँ तक अभी तक देख चुका है इस क्लास को। दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से देश की तटरेखा सबसे लंबी है? और देखिए इस पूरे लाइव टेस्ट में आपको जितने भी क्वेश्चंस आते होंगे नीचे कमेंट बॉक्स में बताते रहना, आपकी भी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस होगी और आप लास्ट में ये भी देख पाएंगे कि इस पूरे लाइव टेस्ट में आपने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं। और लाइक करना तो भूलिएगा मत। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, आ, बिल्कुल सही है, Canada is the right answer, ये आपको याद रखना है। चलिए दूसरा क्वेश्चन आ रहा है, निम्न में से किसे साइबेरिया का मोती कहा जाता है? ध्यान से देखिएगा। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर होगा बेकाल झील को दोस्तों क्या बोला जाता है? साइबेरिया का मोती कहा जाता है। ऑलराइट, ये आपका दूसरा क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मछली उत्पादन किस क्रांति से संबंधित है? आप सभी को पता होगा, the revolution of fish production is called बिल्कुल सही आंसर क्या है, ब्लू रिवॉल्यूशन, नीली क्रांति से संबंधित है, ठीक है ना, फिश प्रोडक्शन। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सिक्किम राज्य को किस संविधान संशोधन के बाद राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ? मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्टी सिक्स अमेंडमेंट एक्ट। और ये कब हुआ था? ये हुआ था 22 अप्रैल 1975 में। कब हुआ था दोस्तों? 22 अप्रैल 1975 को। ये भी आप याद रख सकते हैं, ठीक है। और जो सिक्किम है दोस्तों, ये हमारा 22वां स्टेट बना था, 22वां राज्य बना था। ऑल राइट, चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित वायसरॉय में कौन सा वायसरॉय है जो अप, आ, अपने अंडमान दौरे के समय मारा गया? तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर बता दीजिए। देखिए कौन सा वायसरॉय है जो अपने अंडमान दौरे के समय मारा गया था, तो वह लॉर्ड मेयो इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि बी आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ रहा है कि शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? आपके ऑप्शंस में आपका गंगा है, गोदावरी है, कृष्णा है या कावेरी है। तो गाइज करेक्ट आंसर होगा कावेरी, यह आपको पता होना चाहिए। ऑलराइट, अगला क्वेश्चन आता है, कौन से राजवंश ने दिल्ली सल्तनत पर अधिक समय तक शासन किया? कौन से राजवंश ने दिल्ली सल्तनत पर अधिक समय तक शासन किया? तो गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाने वाला है तुगलक, यानी कि सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है भाई, चलिए अगला क्वेश्चन है, चतुर्थ बौद्ध संगीत के उपाध्यक्ष कौन थे? Deputy chairman of fourth Buddhist council. दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए एक तो आप यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पे डिप्टी चेयरमैन के बारे में बात की गई है, तो डिप्टी चेयरमैन तो थे अश्व घोष, ठीक है, यानी कि ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। बट यहीं पे अगर आपसे पूछा जाए कि प्रेसिडेंट कौन थे, तो प्रेसिडेंट थे दोस्तों वासुमित्र। तो इन दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है, ये आपके प्रेसिडेंट थे, ठीक है ना। चतुर्थ बौद्ध संगीत के उपाध्यक्ष की बात की जाए तो अश्वघोष, और प्रेसिडेंट की बात की जाए तो वह थे वासुमित्र। दोनों में कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है देख लेते हैं। और देखिए अगर आपको ये सेशन अच्छा लगता है प्लीज़ लाइक जरूर कर दिया करें, ठीक है। नेक्स्ट है आ, मलेशिया के भूमध्यवर्ती क्षेत्र की जनजाति को क्या कहते हैं?
तो क्या कहते हैं भाई, जरा बताइएगा। सेमांग कहते हैं। क्या कहते हैं? Semang is the right answer. अगला क्वेश्चन है दोस्तों, चाय में निम्नलिखित में से क्या होता है? चाय में निम्नलिखित में से क्या होता है? तो चाय में दोस्तों प्रेजेंट होता है कैफीन, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, इसीलिए बोलते हैं कि चाय ज़्यादा पीना अच्छी बात नहीं होती है, क्योंकि उसमें कैफीन होता है। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी पर सबसे लंबे समय तक टिकने वाला वृक्ष कौन आ, कौन सा है, जरा बताइएगा। करवेकस दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। पृथ्वी पर सबसे लंबे समय तक टिकने वाला जो ट्री है वह कौन सा है? करवेकस। ऑल राइट, काफी अच्छा क्वेश्चन है। भूकंप केंद्र के ठीक नीचे के बिंदु को क्या कहते हैं? भूकंप केंद्र के ठीक नीचे के बिंदु को दोस्तों एपिसेंटर यानी कि अधिकेंद्र कहते हैं। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा that is option C. All right, अगला क्वेश्चन कहता है प्रथम भारतीय उपग्रह कौन सा है? The first Indian satellite is the. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? अरे वाह, आर्यभट्ट दोस्तों राइट आंसर होगा। याद रखिएगा, बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे अलग अलग आंसर लगा रहे हैं, ठीक है, भास्कर ये आंसर नहीं होगा, Aryabhata is the right answer, ये आपको याद रखना है। दोस्तों ओलंपिक खेलों में प्रथम भारतीय महिला पदक विजेता का नाम बताइए। तो देखिए प्रथम की बात की गई, प्रथम महिला, तो क्वेश्चन वैसे ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है, और फिर बात की गई ओलंपिक मेडल की, तो ये और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कर्नाम मलेश्वरी, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों सी राइट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट है राउरकेला इस्पात संयंत्र कहाँ स्थित है? राउरकेला इस्पात संयंत्र Rourkela, where is Rourkela steel plant situated? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों उड़ीसा हो जाने वाला है। ठीक है, Orissa is the right answer. अगला क्वेश्चन है प्रस्तावना की विचार खालिस्तान संविधान से लिया गया है। प्रेम्बल का जो दोस्तों विचार है वो कहाँ से लिया गया है? आइडिया जो है प्रेम्बल का, the idea of preamble was borrowed from the constitution of, किस देश के संविधान से लिया है? तो ये लिया है हमने यूएसए से, अमेरिका से। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाने वाला है। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा विटामिन जई और गेहूं में पाया जाता है? कौन सा विटामिन जई और गेहूं में पाया जाता है? तो जई और गेहूं में विटामिन पाया जाता पाया जाता है दोस्तों विटामिन बी, यानी कि A is the right answer. अगला क्वेश्चन है जगदीशपुर में विद्रोह का नेतृत्व किसने किया?
Who lead the revolt at Jagdishpur? अरे वाह, क्या बात है, यहाँ पे कुंवर सिंह राइट आंसर हो जाने वाला है दोस्तों, बी करेक्ट आंसर होगा। सेशन पूरा एंड तक जरूर देखिएगा, बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। गाय के दूध का रंग किसकी मौजूदगी के कारण थोड़ा पीला होता है दोस्तों? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कैरोटीन, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, colour of cow milk is slightly yellow due to the presence of keratin. अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के हृदय का भार लगभग कितना होता है दोस्तों? Weight of heart of human being is approximately कितना होता है दोस्तों? देखिए यहाँ पे कई बार आपको ऑप्शन में तीन सौ से चार सौ या साढ़े तीन सौ ऐसे ऑप्शंस में मिल जाएंगे, बट अप्रोक्स की बात की जाए तो नज़दीक कौन सा है? थ्री हंड्रेड ग्राम्स। तो ये आपका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, निम्न में से कौन सी रबी की फसल है? Which of the following is crop of rabi? तो गेहूं वीट जो है ये रबी की फसल है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाने वाला है, ये आप याद रखिएगा। कौन सी घटना विदेशी स्थल में घटित हुई थी? कौन सी घटना दोस्तों विदेशी स्थल में घटित हुई थी, ये आपको बताना है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा मर्डर ऑफ कर्जन वैली। इस क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाने वाला है। गाइज नेक्स्ट है, कौन सा राज्य भूटान को स्पर्श नहीं करता है? Which state does not touches Bhutan? तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा दोस्तों, which state does not touch Bhutan. तो देखिए कई स्टूडेंट को लगता है मेघालय भूटान को टच करता है, बट ऐसा नहीं है। बाकी अरुणाचल प्रदेश, असम और सिक्किम ये भूटान को टच करते हैं। नेक्स्ट है, Port Said is situated in which sea? किस सागर के स्थित आ, सागर में स्थित है दोस्तों? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मेडिटेरियन सी, भूमध्य सागर। ठीक है ना। चलिए, आईसीआरसी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? आईसीआरसी का मुख्यालय दोस्तों कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है जिनेवा में। राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, जवाहरलाल नेहरू के निधन के पश्चात किसने प्रधानमंत्री पद ग्रहण किया? ये तो क्वेश्चन कई बार शायद मैं करा चुका हूँ, अगर अभी भी गलत किया आपने फिर तो यार मतलब आप याद नहीं रखते हो चीज़ों को। गुलजारी लाल नंदा राइट आंसर हो जाएगा। जवाहरलाल नेहरू के निधन के पश्चात किसने प्रधानमंत्री पद ग्रहण किया दोस्तों? गुलजारी लाल नंदा ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से किसके द्वारा हटाया जा सकता है? तो भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से किसके द्वारा हटाया जा सकता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पार्लियामेंट, यानी कि संसद द्वारा। नेक्स्ट है, मर्डेका कप किस खेल से संबंधित है? अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है ना। Merdeka Cup is related with which game? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाने वाला है फुटबॉल, ठीक है ना। अब बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे गलत कर चुके हैं, बट फुटबॉल ही इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, ऐश्वर्या का हाल ही में निधन हो गया, वह खालिस्तान थे। ए ऐश्वर्या का हाल ही में निधन हो गया, वे एक क्या थी दोस्तों? वे पत्रकार थी, जर्नलिस्ट थी, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाने वाला है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने स्थानीय निकाय चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता की शर्त को समाप्त कर दिया? जरा बताइएगा किस राज्य ने ऐसा किया है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इस क्वेश्चन के बारे में, तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाने वाला है आपका, बिल्कुल सही है, राजस्थान। क्या हो जाएगा? Rajasthan is the right answer. महिलाओं की राष्ट्रीय मुक्केबाजी चैंपियनशिप का खालिस्तान संस्करण विजयनगर कर्नाटक में आयोजित हुआ, ठीक है। तो जल्दी से बताइए ये दोस्तों कौन सा थर्ड एडिशन था, यानी कि राइट आंसर बी हो जाने वाला है, ठीक है ना। दोस्तों अगला क्वेश्चन कह रहा है आपका कि किसको मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as a chief information commissioner? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? यशवर्धन कुमार सिन्हा। क्या हो जाएगा? यशवर्धन कुमार सिन्हा, यानी कि आपका बी राइट आंसर हो जाएगा।
ठीक है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत की उप कप्तान स्मृति मंधाना को महिला क्रिकेट ऑफ द ईयर के साथ साथ आईसीसी द्वारा महिला one day player of the year चुना गया है, वह किस राज्य से है? दोस्तों ये है महाराष्ट्र राज्य से, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, किसको रेलवे बोर्ड का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the new railway board chairman? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Who has been appointed as the new railway board? तो देखिए यहाँ पे एक्चुअल में दोस्तों, एक्चुअल में ये वाला जो क्वेश्चन है ना, आई थिंक ये गलत हो चुका है। मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे जो सुनीत शर्मा है, ठीक है ना, तो वैसे वी के यादव यहाँ पे राइट आंसर हो जाता, बट ये आप याद रखिएगा, ठीक है। जेयर बोल्सोनारो ने खालिस्तान के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? ब्राजील के, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जस्टिस चोलेंद्र सामसोर जी बी राणा ने खालिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में पदभार संभाला। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? नेपाल के, ठीक है ना, नेपाल इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट है, किस देश ने प्राचीन हिंदू धार्मिक स्थल पंच तीर्थ को राष्ट्रीय धरोहर घोषित किया है? तो ये घोषित किया दोस्तों पाकिस्तान ने, यानी कि राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विश्व ब्रेल दिवस प्रत्येक वर्ष खालिस्तान को मनाया जाता है। तो World Braille Day is observe every year on, देखिए वर्ल्ड ब्रेल डे चार जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, किसने जालंधर में महिला विज्ञान केंद्र का उद्घाटन किया था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा Smriti Irani, Smriti Irani is the right answer, ये आपको याद रखने पे। आ, मैंने ये वाला आपको चार जनवरी बताया ना, दोस्तों नेक्स्ट है, खालिस्तान से नोबेल पुरस्कार विजेता अवराम हारेको और खालिस्तान के एक डकन एम होल्डन ने जालंधर में चिल्ड्रन साइंस कांग्रेस का उद्घाटन किया। तो इसका राइट आंसर जरा बताइएगा। खालिस्तान के राष्ट्रपति मादुरो ने दूसरे कार्यकाल के लिए शपथ ली। तो ये लिए दोस्तों वेनेजुएला में, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। कुछ टेक्निकल इशू हो रहा है क्या अभी? बीच बीच में वॉइस कट रही है क्या मेरी? आपको अगर बीच बीच में मेरी आवाज़ कट के सुनाई दे रही होगी तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। जयदीप गोविंद को राष्ट्रपति मानव अधिकार आयोग का महासचिव नियुक्त किया गया और यहाँ पे एनएचआरसी का मुख्यालय कहाँ है? तो एनएचआरसी का मुख्यालय दोस्तों आपका नई दिल्ली में है, ठीक है। आ, किस लेखिका ने अपने उपन्यास सिंग टू लिव बिहाइंड के लिए सुशीला देवी साहित्य पुरस्कार जीता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा नमिता गोखले, यानी कि A is the right answer. Next है, किसको फिलिप कोटला राष्ट्रपति पुरस्कार मिला है? किसको फिलिप कोटला राष्ट्रपति पुरस्कार मिला है? और इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाने वाला है दोस्तों नरेंद्र मोदी को, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने गया आश्रयों से आवारा गायों को गोद लेने वाले व्यक्तियों और संस्थानों को सम्मानित किया है? तो ऐसा करने वाला राज्य कौन सा है दोस्तों? अब बहुत सारे स्टूडेंट तो उत्तर प्रदेश आंसर लगाएंगे, बट उत्तर प्रदेश नहीं है, ये राजस्थान है। दोस्तों नेक्स्ट है, किसने दसवें सिख गुरु गोविंद गुरु गोविंद सिंह जी की तीन सौ बावनवीं जयंती पर नई दिल्ली में एक स्मारक सिक्का जारी किया? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाने वाला है नरेंद्र मोदी, ठीक है ना। किस राज्य में पोंगल त्योहार मनाया गया है? तो तमिलनाडु इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1956 में अंग्रेजों द्वारा कलकत्ता की किलेबंदी को बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला ने माना था।
ये इसका था दोस्तों उसकी संप्रभुता पर हमला, यानी कि attack upon his sovereignty. Option आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, बंगाल के स्वतंत्र राज्य की स्थापना किसने की? तो वो founded independent state of Bengal. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों मुर्शिद कुली खान, यानी कि option C is the right answer. दोस्तों मुर्शिद कुली खान हो गया राइट आंसर। ठीक है, बंगाल का नवाब कौन था जब बक्सर की लड़ाई लड़ी गई थी? तो जब बक्सर की लड़ाई लड़ी गई थी दोस्तों मीर कासिम इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, उस समय बंगाल का नवाब कौन था? मीर कासिम था। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है कि निम्नलिखित में से अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा लड़ी गई सबसे निर्णायक लड़ाई कौन सी थी? तो सबसे निर्णायक जो लड़ाई लड़ी गई थी वो थी बैटल ऑफ बक्सर। ठीक है, right answer is option A. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट ने भारत में अपने व्यापार को सुविधाजनक बनाने के लिए महत्वपूर्ण फरमान अंग्रेजों को दिया? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाने वाला है? फारूक सियार, यानी कि D is the right answer. सहायक गठबंधन की प्रणाली को स्वीकार करने वाला पहला भारतीय मूल शासक कौन था? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाने वाला है हैदराबाद के निजाम, यानी कि आपका डी राइट आंसर होगा। ठीक है, चले नेक्स्ट। दोस्तों एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मीर जाफर। तो आगे के लिए इस क्वेश्चन को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो दोस्तों ब्लैक होल त्रासदी में हुई थी, आपको बताना है ब्लैक होल ट्रेजेडी जो है वाज हेल्ड इन कहाँ पर हुई थी? ये हुई थी दोस्तों कोलकाता में। ठीक है, जिसमें नंबर ऑफ यूरोपियंस वर इम्पी मतलब जिनको जेल में बंद कर दिया गया था। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कब हुई थी दोस्तों, 1756 में, तो ईयर भी आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लासी किस नदी के किनारे स्थित है? तो Plassey was situated on the bank of which river? Hooghly. इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हुगली रिवर। ठीक है, नेक्स्ट दोस्तों, नेक्स्ट है मनिहारी का युद्ध कब हुआ? तो मनिहारी का युद्ध है दोस्तों बैटल ऑफ मनिहारी 1756। तो यहाँ पे राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि मुर्शिदाबाद से मुंगेर अपनी राजधानी किसने स्थानांतरित की?
बताइए जल्दी से। तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मीर कासिम ने। किसने? Mir Qasim is the right answer. Next question है दोस्तों आपका, बंगाल का अंतिम गवर्नर कौन था? देखिए वान हेस्टिंग जो है वो बंगाल का लास्ट गवर्नर था, जो कि 1772 में अपॉइंट हुआ था, मतलब नियुक्त हुआ था वहाँ पे। तो इनमें से कोई नहीं है, none of these right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन है आपका, बक्सर की लड़ाई के समय बंगाल का गवर्नर कौन था? तो वो was the governor of Bengal at the time of battle of Buxar is Lord Clive, यानी कि यहाँ पे बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद लोकसभा एवं विधानसभा के प्रतिनिधियों को निर्वाचित करने अर्थात वयस्क मताधिकार का अधिकार प्रदान करता है? तो गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आर्टिकल 326। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है आपका, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा संविधान उपचारों का अधिकार, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट है राज्य के राज्यपाल को शपथ कौन दिलाता है? तो चीफ जस्टिस दिलाता है दोस्तों, ठीक है, राज्य के राज्यपाल को, यानी कि chief justice of high court. तो राइट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट, भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त की पदावली क्या है? What is tenure of chief election commissioner of India, sorry commission of India. तो ये आपका हो जाएगा what is tenure of chief election commission of India. बिल्कुल सही आंसर किया है, छः साल यहाँ पे आंसर होगा, बट सिक्स ईयर और sixty five year whichever is earlier, ये इसका आंसर होगा एक्चुअल में। तो यहाँ पे डी राइट आंसर हो जाएगा। छः साल ठीक है, बट उसमें और लगा के पैंसठ वर्ष भी होना चाहिए था, जो भी पहले हो, ठीक है। तो पूरा ऑप्शन नहीं दिया गया है, तो राइट आंसर ऑप्शन डी। चलिए अब नेक्स्ट पीडीएफ पे चलते हैं। और देखिए जितने भी स्टूडेंट ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को पास भी शेयर कर देना। नेक्स्ट पीडीएफ पे चलते हैं।
दोस्तों सबसे पहले तो आप मुझे ये बताइए कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन ऑन रखिए ताकि वीडियो के notifications आपको मिलते रहें। और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, अपना ख्याल रखिए। और किसी को भी Unacademy पर सब्सक्रिप्शन join करना है तो ये कोड आप यूज कर सकते हैं, study ten without any space. चलिए भाई मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, bye bye, take care everyone.